और मेरे देश के नौजवानों, कैसे हो आप सब? तो दोस्तों, हमने एक पोल डाला था कि नेक्स्ट review आपको कौन सी बाइक पर चाहिए, तो आप में से 69 परसेंट लोगों ने कहा कि भाई हमें तो KTM Duke 200 BS6 का review चाहिए। तो आज हम उसी का कंप्लीट वॉक अराउंड करेंगे और नेक्स्ट पोल आपको आई बटन पर मिल जाएगा, तो वोट ज़रूर करना। So guys, new KTM Duke 200 BS6 का looks and design totally change हो गया है। अब इसका लुक्स इसके एल्डर सिबलिंग्स KTM Duke 250 और 390 से सिमिलर है और जो पुराना डिज़ाइन था उसको 125 सेगमेंट में उतार दिया है। बाकी दोस्तों, पहले के मुकाबले अब इसका लुक्स और भी आई कैची और मस्कुलर लगता है। और जिन लोगों को नेकेड सेगमेंट में ड्यूक 250 का लुक्स पसंद था लेकिन ज़्यादा प्राइस के कारण वो नहीं ले पा रहे थे, तो अब वो लोग KTM Duke 200 की तरफ जा सकते हैं। दोस्तों, सामने आपको कॉर्नर्स पर LED DRLs मिलते हैं और सेंटर में आपको हेलोजन हेडलैम्प मिलता है। और BS6 के आने से duke 200 में काफ़ी सारे चेंजेस तो किए हैं, लेकिन अगर हेलोजन हेडलैम्प की जगह LED headlamp होता तो फिर ये बाइक और भी ज़्यादा खूबसूरत दिखती। लेकिन कोई बात नहीं, इसके हेलोजन हेडलैम्प की विजिबिलिटी भी अप टू द मार्क है। और पीछे आपको LED tail light मिलती है और चारों ही इंडिकेटर्स आपको LED मिलेंगे, जिनकी क्वालिटी एकदम बेस्ट इन क्लास है। दोस्तों, इसका इंस्ट्रूमेंट कंसोल एकदम एडवांस है, मतलब फीचर्स का तो इसमें आपको भंडार मिल जाएगा, जैसे average speed, gear indicator, coolant temperature, odometer, time, fuel level, side stand indicator, service reminder, मतलब आपकी ज़रूरत से ज़्यादा फीचर्स इसके इंस्ट्रूमेंट कंसोल में लोडेड हैं। स्ट्रेट हैंडल बार इसमें आपको मिलेगा, जिससे आपका जो सिटिंग पोस्चर रहेगा वो अपराइट होगा और आपको किसी भी तरह का बैक पेन नहीं होगा। बाकी स्विच गियर क्वालिटी इस बाइक की काफ़ी बढ़िया है। High beam, low beam, side indicator, horn और राइट हैंडल बार में आपको इंजन किल स्विच और सेल्फ स्टार्ट का ऑप्शन मिल जाता है। दोस्तों, सामने आपको 43 mm W P U S D fork suspension मिलता है और 110 सेक्शन 70 का 17 इंचेस का इसमें आपको टायर मिलेगा। और पीछे आपको डब्ल्यू पी मोनोशॉक सस्पेंशन मिलता है और 150 सेक्शन 60 का इसमें आपको टायर मिलेगा। अगर ब्रेकिंग की बात करें तो सामने आपको 300 mm का डिस्क ब्रेक मिलता है और पीछे आपको 230 mm का डिस्क ब्रेक मिलता है। बाकी KTM की एक खासियत है, ये अपना फ्रंट डिस्क ब्रेक लेफ्ट में देते हैं और रेयर डिस्क ब्रेक राइट में देते हैं। नॉर्मली आपने बाइक्स में देखा होगा दोनों ही डिस्क ब्रेक राइट साइड होते हैं, लेकिन KTM की हर बाइक्स में आपको लेफ्ट और राइट में ही डिस्क ब्रेक देखने को मिलेगा और इसी वजह से KTM की ब्रेकिंग नॉर्मल बाइक्स के मुकाबले काफ़ी तगड़ी होती है। बाकी दोस्तों, आपकी सेफ्टी के लिए dual channel ABS इसमें लगाया गया है। अगर इंजन डिस्प्लेसमेंट की बात करें तो इसमें आपको मिलता है 199.5 सीसी का single cylinder four valve liquid cooled F I D O H C engine, जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 25 P S at 10,000 R P M और मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस करता है 19.3 न्यूटन मीटर एट 8000 आरपीएम पर। और फ्यूल टैंक कैपेसिटी इसमें आपको 13.5 लीटर्स की मिलती है। बाकी अगर माइलेज की बात करें तो इस बाइक से आप अराउंड 25 टू 30 के तक का माइलेज गेन कर सकते हो। सीट कंफर्ट की बात करें तो पहले के मुकाबले अब इसका सीट कंफर्ट काफ़ी बढ़िया हो गया है। पहले आपको उतनी अच्छी स्पेसफुल राइडर और पिलियन सीट नहीं मिलती थी, लेकिन अब इसमें आपको बढ़िया स्पेसफुल सीट मिलती है और इसकी सीट कुशनिंग भी पहले के मुकाबले काफ़ी बढ़िया हो गई है। तो आप आराम से तीन से चार घंटे राइड कर सकते हो। बाकी BS6 के आने से चेंजेस तो बहुत हुए हैं KTM Duke 200 में, लेकिन प्राइस में भी इंक्रीजमेंट आया है। वन लाख सेवेंटी सिक्स थाउजेंड इसका एक्स शोरूम प्राइस है, जो कि एक 200 सीसी की बाइक के हिसाब से ज़्यादा है, क्योंकि इससे कम रेंज में आपको बजाज की पल्सर एन एस टू मिल जाती है। लेकिन अगर देखा जाए लुक्स, पावर, परफॉर्मेंस और फीचर्स को, तो इन सब मामलों में KTM Duke 200 काफ़ी तगड़ी है। बाकी आप कमेंट बॉक्स पर बताओ कि आप KTM Duke 200 BS6 को लेना पसंद करोगे कि नहीं। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करो, शेयर करो, और अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आपके लिए रोज़ाना ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूं। और आपको यहां पर मेरा इंस्टाग्राम यूज़र नेम दिखाई दे रहा होगा, तो आप वहां पर भी जाके मुझे फॉलो करो, और अगर आपको वहां पर भी कुछ डाउट है तो आप मुझे डीएम कर सकते हो। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.